वो गाड़ी में जाओ। मिलने के लिए गया नहीं बच जाएगा बाबा।
ये ये बस जाएगा। चलो उतरो।
नमस्कार दोस्तों, खमा गणेशा, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो प्लीज़ थोड़ा सा टाइम निकाल कर मेरा वीडियो भी देख लिया करो, शायद आपको पसंद आ जाए। अगर पसंद आ जाए तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और कल से मैंने वीडियो का एंड किया था, वहीं से वीडियो मैंने फिर से स्टार्ट कर लिया है। तो यहाँ पे हम खूब इंजॉय कर रहे हैं और हम इस टाइम है बागा बीच पर। तो युवराज भी काफ़ी इंजॉय कर रहा था और सभी लोग बहुत इंजॉय कर रहे थे यहाँ पे, क्योंकि यहाँ का व्यू बहुत ही अच्छा है। और फिर मैंने फ़ोन किसी को दे दिया था कि आप थोड़ा सा हमारा वीडियो बना दो, क्योंकि मैं खुद का वीडियो खुद से नहीं बना पाती हूँ और क्योंकि फुल फ़ोटो फिर मेरी आती नहीं है और इसीलिए मैंने दूसरों को किसी को पकड़ने के लिए दिया है। तो अब हम तीनों की वीडियो अच्छे से बन रही है, वरना मैं खुद फ़ोन हाथ में पकड़ के रखती हूँ तो मेरी आधी फ़ोटो ही आती है, फुल फ़ोटो वीडियो आती नहीं है ज़्यादा। और युवराज के पापा बहुत कम फ़ोन पकड़ते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा इधर उधर हिला डुला देते हैं तो फिर अच्छी नहीं आती है वीडियो, हिलती डुलती हुई आती है तो तो इसीलिए फ़ोन मैं ही ज़्यादा पकड़ती हूँ। और बस हम यहाँ पे बहुत इंजॉय कर रहे हैं, आप सब भी ज़रूर जाइएगा कभी इंजॉय करने के लिए। कौन-कौन गया है गोवा घूमने के लिए कमेंट में ज़रूर बताना, मैं तो पहली बार गई हूँ।
दोस्तों जगह तो बहुत अच्छी है, लेकिन हवा का भाव कभी-कभी इतना तेज आता है, ऐसे लगता है कि बड़ा रिस्की हो गया है। मैं तो एक बार गिर ही गई थी क्योंकि युवराज पीछे हटने का नाम ही नहीं ले रहा था। जैसे ही भाव तेज आया था ना, ये आगे की तरफ जा रहा था, लेकिन मैं ज़बरदस्ती इसे पीछे की तरफ खींच के लेके आई थी। मैं भी गिर गई थी, आधे से ज़्यादा भीग गई हूँ, मतलब भीग गई हूँ। और अब युवराज नाराज़ हो गया है कि मम्मी खेलने भी नहीं दे रही है।
चलना क्या फोटो क्या?
तो देखिए पानी के भाव के साथ में कितना सारा कचरा आ जाता है और नारियल भी आते हैं बाहर, चप्पल वगैरह, चप्पल चली जाती है लोगों की पानी के अंदर और फिर दूसरे भाव में वापस आ जाती है। सेम तो नहीं आती है, कहीं दूसरी जगह जाती है, कहीं दूसरी जगह दूसरों की यहाँ पे आ जाती है। और चारों तरफ देखिए कितना अच्छा व्यू लग रहा है, पानी पानी और इधर चेयर वगैरह रखी हुई है, यहाँ पे नाश्ता कर सकते हैं, खाना खा सकते हैं, आराम से बैठ के इंजॉय करो। यहाँ पे मसाज भी करा सकते हो, जैसे आपकी मर्जी हो वैसे इंजॉय करो, कोई रोकने वाला नहीं, कोई टोकने वाला नहीं, बस अपनी मनमानी कर सकते हो। और ये पानी का भाव कभी-कभी इतना तेज़ आता है ना, जैसे यहाँ पे चेयर टेबल रखी हुई है ना, वहाँ तक आ जाता है। और हमने जैसे ही कुछ खाने के लिए ऑर्डर किया था तो पूरा पानी से ख़राब हो गया था। मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी। टेबल के ऊपर तक पानी आ गया था। एक बार तो मेरी और युवराज की चप्पल भी पानी में तैर गई थी, फिर हमने भाग के चप्पल को पकड़ा था। और बस इंजॉय करो, खूब मस्ती करो। हमने बहुत इंजॉय किया था, काफ़ी देर तक इंजॉय किया था, उसके बाद ही घर गए थे। फिर देखो मैं तो पानी की तरफ जा रही थी, मैंने नाम लिखा अपना और युवराज के पापा का नाम पी से शुरू होता है तो पी लिखा, और मैंने अपना नाम एन से शुरू होता है तो एन से लिखा। लेकिन युवराज को देखो, इसने तो राम का नाम लिखा है। बहुत ही अच्छी बात है कि मेरे बेटे ने राम का नाम लिखा है। तो जय श्री राम कमेंट में ज़रूर लिखना दोस्तों। तो फिर हमने पानी में और ज़्यादा इंजॉय किया और मुझे देखिए मैं तो पूरी भीग चुकी थी। रूम में जाने के बाद कपड़े चेंज करने पड़े थे, इतनी भीग गई थी। युवराज की पैंट को तो मैं हाथ में लेके गई थी रूम तक, ये चड्डी में ही गया था क्योंकि पैंट पूरी तरह गिल्ली हो चुकी थी। फिर ये बोल रहा था अब तो मैं ना ऑटो में बैठ सकता हूँ गिल्ली पैंट में, ना चल सकता हूँ, बुरी हालत हो गई है। तो मैंने सोचा चलो पैंट निकाल दो, आप चड्डी में ही चलो, क्योंकि मैं कपड़े साथ में लेके ही नहीं आई थी, मुझे नहीं पता था कि इतना भीग जाएंगे हम, वरना मैं लेके आती तो यहीं पे कहीं आसपास में मैं चेंज करा देती। पर कोई बात नहीं, पहली बार जाते हैं तो ये सब तो होता रहता है, बाद में धीरे धीरे तो आदत हो जाती है कि क्या लेके जाना चाहिए क्या नहीं। तो देखो पानी में मैं भी इंजॉय कर रही हूँ, जैसे बचपन में खेलते थे वैसे ही खेल रहे हैं यहाँ पे भी पानी के साथ में। तो बस मैंने अभी फ़ोन युवराज के पापा को ही पकड़ाया है, मैंने बोला आप हिलाना डुलाना मत, अच्छे से बनाना। फिर भी युवराज के पापा सही नहीं बना पाते हैं, देखो अंगुली दिख रही है साथ में, कैमरे के पास में आ जाते हैं, उनको इतना अच्छे से बनाना नहीं आता है अभी, पर कोई बात नहीं, धीरे धीरे सिखा देंगे। मैं भी बहुत मुश्किल से अब थोड़ा बहुत बनाना सीखी हूँ, वरना मुझे भी नहीं बनाना आता था पहले वीडियो। तो बस यहाँ पे माँ बेटे की मस्ती चल रही है, खेल रहे हैं दोनों माँ बेटा मिलके, बचपन की यादें ताज़ा कर रहे हैं।
फिर मैंने तो इनको बोल दिया था कि मैं तो थक गई हूँ, जा रही हूँ वहाँ पे बैठने के लिए, आप दोनों इंजॉय करो। तो युवराज बोल रहा है मम्मी तो बहुत जल्दी थक जाती है, अभी अभी तो आए हैं, अभी तो और खेलूँगा, बाद में जाएंगे कुछ खाने के लिए। लेकिन मैं तो काफ़ी थक गई थी, तो मुझे लगा कि मैं तो आराम से बैठ के रेस्ट करती हूँ, इनको एंजॉय करने देते हैं, क्योंकि बच्चों को बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है खेलने में, घूमने में। मुझे तो इतना ज़्यादा शौक़ नहीं है घूमना फिरना, लेकिन इसीलिए मैं तो फिर दूर जाके बैठ गई थी और वीडियो बनाने लगी इन दोनों की। ये दोनों यहाँ पे खड़े हुए व्यू देख रहे हैं और आसपास का एरिया देख रहे हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ रहा है ना तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आगे हम कहाँ कहाँ घूमे हैं, कौन से कौन से बीच पे गए हैं, वो सारे भी मैंने वीडियो बना के रखे हुए हैं, तो मैं सारे वीडियो ही धीरे धीरे अपलोड करूँगी। तो आप सब अपना प्यार सपोर्ट ज़रूर दीजिएगा, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा और मुझे पता है आप सब मुझे सपोर्ट ज़रूर करोगे। तो यहाँ पे हम आ गए हैं थक हार के, घूम फिर के किनारे पर बैठ गए हैं। अब युवराज को बहुत तेज़ भूख लगी है, तो चलो कुछ ऑर्डर करते हैं। तो यहाँ पे हम बैठे हैं, कुछ खाने के लिए वेट कर रहे हैं और युवराज के पापा युवराज को कुछ बता रहे हैं, दूसरे बीच का नाम बता रहे हैं कि वहाँ पे है, उधर है, उधर है। तो मैं पूछ रही हूँ कि कहाँ पे है, किधर है। तो वहाँ तो बाद में जाएंगे, तो पहले बस थोड़ी देर यहाँ पे रेस्ट करते हैं, कुछ खा पी लेते हैं, उसके बाद ही दूसरी जगह जाएंगे। तो चलो आसपास का एरिया दिखाती हूँ। वहाँ पे सामने वो दीदी उनके चोटी बना रही है, सूत की डोरी से ऐसे पतली सी चोटी बनाती है जो बहुत ही अच्छी लगती है। आज के वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो में जल्दी मिलेंगे, तब तक बाय बाय दोस्तों।